सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटस वीडियो को देखने के लिए इस वर्कषीट में चैनल को प्रेस्टरी का है उसमें पिछले बार तो हमने लास्टाइब हमने किस की स्टोरी पड़ती दा स्टोरी ऑफ बुद्धा और आज हम उपनिशत के बारे में जानेंगे कि वॉट्ट इस अपनिशत और कैसे उस समें टीचिंग होती थी कैसे क्या होता था उनके बारे में हम सब यह इसमें डिस्कस करेंगे इस वर्कषीट में तो लेट साथ अननसेंड विद्मी एर इस अपिक्चर गिवन इन विच इन देस पिक्चर दीचर और गुरू इस पिक्चर में एक गुरू दे रखें हैं बठाय बैठे हुए हमें नजर आ रहे हैं और उनके आसपास जो उनके श्टूडेंट्स हैं जो शिश्य हैं वो बै teaching को उनको verbally सिखा रहे हैं तो let's find उपनिशद literally means approaching and sitting near and the text contain conversations between the teachers and the students लेखिये उपनिशद का यहाँ पे literally meaning क्या है approaching and sitting near याने अपने teacher के उनको approach करके उनके साथ में बैठना उनके पास बैठना and the text contained conversation का मतलब और इस text में उपनिशद में क्या दे रखा है जो teacher and students के बीच की जो बातचीत है conversation है उसको इसमें दिया हुआ है वो इसमें शामिल है कि इसमें उपनिशद में often ideas were presented through the simple dialogues और जो इसमें ideas दे रखे है या जो भी इसमें text दे रखा है वो simple dialogues में लिखा हुआ है और क्या लिखा हुआ है conversation between teacher and student जैसे just like आप class में आपके teacher आपके साथ बातचीत करते हैं and the next is around the time that the Buddha was preaching and perhaps a little earlier other thinkers also tried to find difficult questions देखिए जिस समें बुद्धा अपनी teaching दे रहे थे शायद उनके उनसे थोड़ा सा और पहले बहुत सारे जो thinkers यानि विचारक सोचने वाले उन्होंने बहुत सारे difficult questions का answer ढूनने की कोशिश की some of them wanted to know about life after death उनमें से बहुत सारे लोग ये जानना चाहते थे कि क्या death के बाद भी life होती है and others wanted to know why sacrifices should be performed यानि उनमें से बहुत सारे लोग अन्य विचारक भी ये भी जानना चाहते थे कि ये जो sacrifice यानि ये यग्ये वगरा होते हैं ये आखिर क्यों किये जाते हैं many of these thinkers felt that there was something permanent in the universe that would last even after death और उनमें से बहुत से तो ये भी सोचते थे कि इस पूरे universe में कुछ ना कुछ तो ऐसा है जो permanent है बाकि तो हम सब देखते हैं कि वो permanent नहीं है सब चला जाता है लेकिन उनको ऐसा लगता था कि कुछ ना कुछ permanent है जो शायद death के बाद भी रहता है they describe this as the atman of or the individual soul and the brahman and the brahman or the universal soul उन्होंने इसे आत्मा या ब्रहम के रूप में ब्रहम जो हमने पढ़ा ब्रहमन वो नहीं actually ब्रहमन है प्रहमन मतलब भ्रहम जो हमारा ब्रहमान है उसके बारे में उन्होंने बोला या atman यह वो आत्मन है कि मतलब उन्होंने उसको एक आत्मा के रूप में बताया कि शायद वो आत्मा है जो कि मृत्यू के बाद भी रहती है लोगों एसा बताया they believed that ultimately both the atman and brahman Most उपनिशदिक thinkers were men देखिए जो ज़्यादा तर उपनिशद वाले विचारक थे, सोचने वाले थे वो कौन थे? वो पुरुष थे, आदमी थे Especially ब्रामिन्ट्स एंड राजास जो इसमें ज़्यादा तर कौन होते थे? ब्रामिन्ट्स होते थे? या राजा होते थे? क्योंकि अकसर वही ज़्यादा लोग पहले के जमाने में पड़े लिखे होते थे Occasionally there is mention of women thinkers और कहीं कहीं ही शायद women thinkers के बारे में वहाँ पर mention किया गया such as Gargi, Gargi एक ऐसी women thinker थी जो कि हमेशा इन तरीके की जो भी discussion होते थे उन में बहुत वह participation बहुत जादा पार्टिसपेट करती थी क्योंकि वह एक बहुत ही knowledgeable woman थी who was famous for her learning and participated in debates held in royal courts देखिए उनके बारे में यही बताया जाता है कि वह अपनी learning के बारे में बहुत जादा famous थी कि बहुत ही knowledgeable person थी और यहां तक कि बहुत royal courts में राजाओं की दरबार में जहां बड़े बड़े चर्चाएं होती थी उन में वह participate करती थी poor people rarely took part in these discussions जो poor people होते थे वो तो बहुत ही कम in discussion में participate करते थे but we may find some exceptions to और हम कभी-कभी ऐसी exceptions भी देखते हैं जो कि होता है ऐसा नहीं कि poor people हमेशा ही इस से दूर रहते थे लेकिन कुछ exceptions are always there क्योंकि कुछ poor people के बारे में भी हमारे इन उपनिशदों में जानकारी दे रखी है कि वो लोग भी आगे बढ़ चड़ कर हिसा लेते थे So these are the topics of this worksheet. Now we'll move on our question answer section. So the first question is what is the meaning of the word उपनिशद? As you all know अभी अभी उपर हमने समझा भी है हमने discuss भी किया उपनिशद literally means approaching and sitting near किसके sitting near अपने teacher के and the text contains conversations between teachers and students और उसके अंदर जो text है जो लिखा हुआ है वो क्या है? Teacher और student के बीच जो भी conversation हुई उस समय होती थी वो उसको उसमें लिख दिया जाता था Question number two is what answer did उपनिशदिक thinkers want to find? जो उपनिशद वाले thinkers थे, विचारक थे, सोचने वाले थे, वो किस चीज़ को find करना चाहते थे? तो answer is उपनिशदिक thinkers wanted to find about life after death, ये जानना चाहते थे कि क्या life होती है death के बाद and others wanted to know why sacrifices should be performed, यानि ये यग्ये वगएरा आखिर क्यों किया जाते हैं? Now the question number three is, name one woman thinker of that time, उस समय की कोई woman thinker का नाम, वो भी मैने आपको describe भी किया, Gargi Vachakanvi, उनका नाम था Gargi Vachakanvi, उनका नाम था Gargi Vachakanvi, लेकिन ध्यान और मन लगा कर पूरी महनत और लगन के साथ पढ़ते रहिए and if you want to protect from coronavirus then please wash your hands regularly with soap and water and please, please wear a mask क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई धिलाई नहीं, धन्यवाद, थैंक्यू